काफ़ी गर्म है, मेरा हाथ जल रहा है। Welcome to Nishaman traders. मेरा नाम है asad mughal और मैं हूं founder and CEO of Nishaman traders. Thanks for watching Nishaman traders YouTube channel. आप लोगों ने हमें बहुत सपोर्ट किया और अभी तक हमारे 2000 से जो सब्सक्राइबर हैं वो क्रॉस कर चुके हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। और इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए nishaman traders YouTube channel. तो आज की वीडियो के बारे में बात करते हैं। आज की वीडियो जो है वो है tea coaster से रिलेटेड कि अगर आप एमडीएफ का tea coaster print करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको टाइम एंड टेम्परेचर क्या रिक्वायर्ड होगा। सिर्फ मैं आपको बताऊंगा नहीं, आपको करके भी दिखाऊंगा। तो आज हम करके देखेंगे एमडीएफ का tea coaster print और टाइम एंड टेम्परेचर भी देखेंगे और फाइनल हम रिजल्ट देखेंगे कि हमारे पास फाइनल रिजल्ट क्या आता है प्रिंट करने के बाद। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा ताकि आप कोई भी पॉइंट मिस ना करें। तो आइए देखते हैं एमडीएफ का tea coaster print करके। सो गाइज ये देखिए, अब हम प्रिंट करने जा रहे हैं एक एमडीएफ का tea coaster. ये mug वगैरह कप वगैरह रखने के लिए इस्तेमाल होता है। तो एमडीएफ का tea coaster print करने के लिए हमें एक tea coaster रिक्वायर्ड होता है, एक हमें प्रिंट रिक्वायर्ड होता है sublimation मिरर। जैसे कि आप देख सकते हैं ये मिरर sublimation प्रिंट है और इसके अलावा हमारे पास ये हीट टेप है और मेरे पास वो टेप लगाने वाला इस टाइम नहीं है, सो that इसलिए मैंने सीज़र रखी है इसको इसके साथ काटने के लिए। और यहाँ पे मैं सबसे पहले टाइम एंड टेम्परेचर आपको सेट करके दिखा देता हूँ। machine ऑन करने के बाद जो मेरा फर्स्ट टेम्परेचर और लास्ट टेम्परेचर होगा वो होगा 400 फ़ॉरेनहाइट बाय 400 फ़ॉरेनहाइट। तो दोनों टेम्परेचर्स को मैं मोड का बटन प्रेस करने के बाद 400 कर देता हूँ। अगर आप नहीं देख पा रहे तो आप हमारी पीछे वीडियो में भी देख सकते हैं। पहले वाली वीडियो में भी हमने टेम्परेचर वगैरह जो मैंने सेट करके आपको दिखाया है कि किस तरह आप टेम्परेचर सेट कर सकते हैं। अगर आप देख पा रहे हैं तो अच्छी बात है, अगर आप नहीं देख पा रहे तो आप पहले वाली वीडियो में भी देख सकते हैं कि किस तरह टाइम एंड टेम्परेचर जो है वो सेट करना है। इसमें जो फर्स्ट एंड लास्ट टेम्परेचर है वो मैंने 400 फ़ॉरेनहाइट सेट कर दिया है और टाइम जो है मैं 30 सेकेंड जो है यहाँ पे सेट करूँगा। तो ये मैं टाइम जो है मैंने 30 सेकेंड यहाँ पे सेट कर दिया। तो जब तक ये हीट अप होती है तब तक मैं जो sublimation पेपर है वो इस पे tea coaster पे लगा लेता हूँ। tea coaster देखें, यहाँ पे इसके ऊपर tea coaster पे एक प्रोटेक्टिव लेयर लगी हुई है जो कि आपने रिमूव करनी है। यहाँ पे आपको किसी भी एज पे वो प्रोटेक्टिव लेयर आप किसी भी एज से रिमूव कर सकते हैं। तो ये मैं एक एज से, एक कोने से ये देखें प्रोटेक्टिव लेयर उतार रहा हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं, थोड़ा जूम मैंने किया है, ये देखें ये एक पॉलीथीन की प्रोटेक्टिव लेयर है जो कि मैं इससे हटा रहा हूँ। और यहाँ से ये देखिए मैंने टोटली रिमूव कर दिया। अब ये बिल्कुल क्लीन आप देख पा रहे हैं, बिल्कुल क्लीन हो गया है मेरा ये जो tea coaster है। इसके एजेस आप देख सकते हैं, ये थोड़ा स्टाइलिश है एजेस से। तो अब ये मेरे पास sublimation पेपर है, इसको मैं इस पर लगाऊंगा इस तरीके से।
यहाँ पे आप देखिए ये मेरा जो प्रिंट आउट है ये बिल्कुल एजेस पे, एजेस इस साइड से इस साइड, इस साइड से इस साइड पे लग गया है। ये जो एक्स्ट्रा साइडें आप देख पा रहे हैं ये प्रिंट में नहीं आएंगी, ये साइड से बच जाएंगी। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। तो ये जो है यहाँ पे मैंने रख दिया और अब मैं यहाँ पे इसको हीट टेप, टेप के साथ जो है अटैच कर रहा हूँ। ये मैंने इसको हीट टेप लगा दी और ये मैंने इसको अटैच कर दिया हीट टेप के साथ, यहाँ आप देख पाएंगे। और इसी तरीके से दूसरी साइड पे भी मैं अटैच कर देता हूँ। ये देखिए ये मैंने हीट टेप का पीस लिया और इसे दूसरी साइड से भी अटैच करने लगा हूँ। यहाँ पे आप ये देखिए ये मैंने इसको दूसरी साइड से भी अटैच कर दिया। एक्स्ट्रा पेपर हो तो कोई मसला नहीं है, लेकिन याद रखिएगा कि नीचे कोई गत्ता वगैरह रख लीजिएगा। उससे ये होगा कि एक तो ये जो tea coaster है ये आ, machine का जो ये नरम वाला यानी ये बेड है यहाँ, ये देखिए इसको ये प्रेस नहीं करेगा। और दूसरा इसका ये फ़ायदा होगा कि अगर ये एक्स्ट्रा जो इंक है ये नीचे नहीं ट्रांसफ़र होगी, जैसे कि हमने पहले एक मिस्टेक की थी, तो अब यकीन है कि हम वो मिस्टेक दोबारा नहीं करेंगे। तो अभी जो है ये 355 तक पहुंच गया है और हमने इसको 400 तक पहुंचाना है। सो गाइज़ 400 होने वाला ही है ऑलमोस्ट। और यहाँ पे अब मैं इसको नीचे इसकी गत्ता ज़रूर रखूँगा ताकि ये नीचे भी ना जाए और जैसे मैंने आपको बताया कि वो नीचे प्रिंट भी ना आए। सो ये मैंने एक गत्ता ले लिया है और इसको मैंने इस तरह इस तरह मैंने ये कर लिया है, आप देख सकते हैं। इसको मैंने फ़ोल्ड कर लिया और यहाँ फ़ोल्ड करने के बाद इससे मैं हल्का सा प्रेस लगा लूँगा। ये मैंने इसे हल्का सा प्रेस लगा लिया, इससे ये है कि ये बैठ गया है, अब ये प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। यहाँ पे हमने जो प्रेशर है वो भी कम करना है। आप ये ऊपर से आप देखें, इससे हम प्रेशर को भी थोड़ा कम कर लेंगे। और कम करने के बाद क्योंकि इसकी जो मोटाई है हमें वो भी मद्देनज़र रखनी है, इसलिए प्रेशर थोड़ा सा कम कर लेना है। तो ये मैंने प्रेशर इसका कम कर लिया। तो मैं 400 तक रीच करने का वेट कर रहा हूँ। सो गाइस जैसा कि अब ये 400 तक रीच कर चुकी है और 30 सेकेंड हमने टाइम सेट किया है और 400 400 जो है वो टेम्परेचर। और अब मैं इसको यहाँ पे रख देता हूँ। ये जो पेपर वाली साइड है वो ऊपर को आएगी और दूसरी साइड नीचे को आएगी। और ये नीचे गत्ता भी आप देख सकते हैं, ये दो मैंने फोल्ड करके गत्ता लगा दिया था और ये अब इसने अपना जो बीप है वो स्टार्ट कर दिया। यहाँ मैं इसको प्रेस लगा देता हूँ, थोड़ा सा और टाइट कर देता हूँ ताकि प्रिंट जो है वो अच्छा आ जाए। और यहाँ पर इसका जो काउंट डाउन है वो मैंने स्टार्ट कर दिया है और 30 सेकंड वेट करने के बाद मैं आपको इसका रिज़ल्ट दिखाता हूँ। सो गाइस जैसा कि ये बीप बोल चुकी है, ये 30 सेकंड हो गए हैं, 4-5 सेकंड ऊपर भी हो जाए तो कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, पर बहुत ज़्यादा इससे ज़्यादा ऊपर नहीं होना चाहिए। तो अब मैं इसको यहाँ से इसको निकाल लेता हूँ। और सो गाइस ये याद रखिएगा ये गर्म होगा तो इसलिए आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है कि आपका हाथ जल सकता है, काफ़ी गर्म है, मेरा हाथ जल रहा है। सो गाइस अब ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है और अब मैं यहाँ से हीट टेप रिमूव करता हूँ और फाइनल रिज़ल्ट देखते हैं कि हमारे पास क्या रिज़ल्ट आया है। मैं वैसे ये खुद भी फर्स्ट टाइम प्रिंट कर रहा हूँ, तो हम ये देखते हैं।
तो ये मैंने इसको रिमूव किया और ये हमारा फाइनली हमारे पास एक ज़बरदस्त किस्म का प्रिंट आ गया है और आप देख सकते हैं हमारे पास बहुत ही ज़बरदस्त एक प्रिंट आया है। ये देखिए पबजी का जो प्रिंट है थर्टी सेकेंड में हमारे पास एक अच्छा प्रिंट आ गया है। अगर हम थर्टी फोर फाइव या फोर्टी सेकेंड पर मेरे ख्याल ले जाएँ तो ये बर्न मार्क इस पर आ सकते हैं, यानी ये जल सकता है। तो इसलिए बेहतर है कि आप थर्टी सेकेंड ही रखें, थर्टी से अबव ना करें। सो गाइज़ आज की वीडियो में हमने सीखा कि हम एम डी एफ का जो tea coaster है वो कैसे प्रिंट करेंगे, इस पर कितना टाइम एंड टेम्परेचर रिक्वायर्ड है वो भी आपने सीखा, और भी आपने काफ़ी चीज़ें देखी हैं और सीखी हैं इस आज की इस वीडियो में। मुझे यकीन है कि आपने वीडियो पूरी देखी होगी और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए nishaman traders YouTube channel को और इसी तरह देखते रहिए हमारे videos. See you next video. अल्लाह हाफिज़।